हेलो फ्रेंट्स वालत आपको वर्टेक्स लानिंग पॉइंट पर आज हम लोग पढ़ने वाले हैं हाइट इंडिस्टेंस का टॉपिक एंगल अफ एलिवेशन एंड एंड लाइन आफ साइड तो अगर यह तीन चीज आपको क्लेर है तो आपको हाइट इंडिस्टेंस में को तो क्या होती है इसे क्या बोलते हैं आपको क्या अप और दूसरी बात किया इमेजनीराइन जो यह बना रही होती है इसी क्या थीटा को आधे एंगल ऑफ एप एलिवेशन क्या भोलते हैं इंगल ओफ एलिवेशन इसी एंगल को भूते हैं में कोई जाए अब हम दोशीख लेंगे कि एंगल अब डिप्रेशन क्या होता है चलते हैं दूसरे डिएग्राम पर कि एक अब कोई जो बंदा यहां खड़ा था पॉइंट सीपे वह क्या पॉइंट यह पे चड़ गया चड़ गया है और नीचे की तरफ क्या कर रहा है देख रहा है जैसे माली जो मैं चट की तरफ देख रहा हूं तो जरू ली तो नहीं कि मैं हर बाद नीचे से ही देखूं उपर से भी जाके चट से भी तो मैं नीचे देख सकता हूं तो इस बार क्या हो गया है कि जो बंदा था वो पोल पे चड़ गया और नीचे की तरफ क्या कर रहा है देख रहा है तो बंदा जहां जो चढ़ा उसके हमने क्या करने या एक बना लिया या इस लाइन को देख रहा है तो यह लाइन जो फूम होरी गाल जो पर जिक देख रहा है इसमें घ्रना इसमें और इसा एंगल कोि थीटा इसे क्या बोलते हैं एंगल अफ डिप्रेशन तो मेरे ख्याल से एंगल अफ एलिएशन एंगल अफ डिप्रेशन और लाइन अफ साइट में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए अगर यह चीज आपको क्लियर है तो हाट इंडिस्टेंस में कभी कोई